नमस्कार, Jharkhand की खबरों में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं आज की मुख्य बड़ी खबरों को। केंद्र और राज्य सरकार के बीच घमासान जारी, जे एम एम ने कहा कुशल नेतृत्व के हाथ में है सत्ता। Jharkhand के सभी जिलों में ऑक्सीजन प्लांट के निर्माण पर सवाल उठाते हुए बी जे पी प्रदेश महामंत्री आदित्य साहू ने Jharkhand सरकार पर जमकर निशाना साधा है। आदित्य साहू ने कहा, Jharkhand सरकार कोरोना काल में निष्क्रिय साबित हुई है और आज भी संभावित थर्ड वेव को लेकर राज्य सरकार ने शून्य के आधार पर तैयारी की है। सरकार इस मामले में बेफिक्र है। वहीं दूसरी ओर बी जे पी के इस बयान पर प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने पलटवार किया है। राजेश ठाकुर ने कहा, बी जे पी को तो ऑक्सीजन की बात करनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि बी जे पी सरकार ने साफ शब्दों में कहा है कि ऑक्सीजन की कमी के कारण किसी की मौत नहीं हुई है। ऐसे में बी जे पी को इस पर बोलने का अधिकार नहीं है। राज्य सरकार के वश की जितनी चीजें हैं उस पर पूरी तरह से काम हो रहा है। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव होने तक मुखिया का बढ़ेगा कार्यकाल, पहले भी बढ़ा था छह माह। Jharkhand में त्रिस्तरीय पंचायत का कार्यकाल समाप्त हो चुका है। अंतिम पंचायत चुनाव दो हज़ार पंद्रह में हुआ था। अगला पंचायत चुनाव दिसंबर दो हज़ार बीस में निर्धारित था, लेकिन कोरोना का कारण Jharkhand की Hemant सोरेन सरकार ने पंचायत चुनाव नहीं करने का निर्णय लिया। इसके बाद जनवरी दो हज़ार इक्कीस में छह महीनों के लिए पंचायतों के निर्वाचित प्रतिनिधियों का कार्यकाल को बढ़ाया गया था। छह महीने का कार्यकाल समाप्त हो रहा है। फिलहाल पंचायत चुनाव के आसार नहीं है। ऐसे में राज्य सरकार ने अब चुनाव होने तक कार्यकाल को फिर से बढ़ाने का मन बना लिया है। इस बाबत जल्द ही अधिसूचना जारी हो सकती है। मुख्यमंत्री ने अमीन की पढ़ाई शुरू करने की दी सलाह, विश्वविद्यालय के नए भवन का किया ऑनलाइन उद्घाटन। राजस्व विभाग की समीक्षा में यह बात सामने आई है कि Jharkhand में अमीन के हजारों पद खाली है, इसकी पढ़ाई नहीं हो रही है। बी बी एम के यू से आग्रह है कि अमीन की पढ़ाई चालू कराएं ताकि युवाओं को नौकरी मिले। यह कहना था Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन का। वे बतौर विशिष्ट अतिथि विनोद बिहारी महतो कोयलांचल विश्वविद्यालय के पहले दीक्षांत समारोह को रांची से ऑनलाइन संबोधित कर रहे थे। उन्होंने बी बी एम के यू के नए प्रशासनिक भवन का ऑनलाइन शिलान्यास किया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि राज्य के पाँच सौ छात्रावास को सुसज्जित करने की सरकार ने योजना बनाई है। राज्य के छात्र विदेशों में पढ़ाई कर सके, इसके लिए जयपाल सिंह मुंडा छात्रवृत्ति योजना भी शुरू की गई है। बाबा बैद्यनाथ और बाबा बासुकीनाथ मंदिर को खोलने के लिए गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने की भूख हड़ताल। सावन में बाबा बैद्यनाथ मंदिर आम श्रद्धालुओं के लिए नहीं खोलने के विरोध में गोड्डा के सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे एक दिवसीय उपवास पर बैठा। डॉक्टर दुबे का कहना है कि इस मेले से जुड़े हजारों परिवारों को भूखे मारने की साजिश Jharkhand सरकार रच रही है। कोरोना के मद्देनजर Jharkhand सरकार ने बाबा बैद्यनाथ मंदिर और बाबा बासुकीनाथ मंदिर खोलने की इजाजत नहीं दे रही है। इसी के विरोध में दुबे गुरुवार को भूख हड़ताल किया। वह फिलहाल दिल्ली में है। दिल्ली में ही वह दिन भर उपवास पर रहा।
Jharkhand के कई जिलों में आज होगी भारी बारिश, मौसम विभाग ने किया है अलर्ट। गुरुवार को राजधानी रांची में सुबह से ही मध्यम दर्ज के बादल दिख रहे थे। मौसम पूर्व अनुमान में बताया गया कि राज्य के कई जिलों को भारी बारिश की संभावना है।
शुक्रवार को
इसे देखते हुए येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि मानसून का एक टर्फ लाइन अमृतसर, करनाल, अलीगढ़ से होते हुए जमशेदपुर से गुजर रहा है। इसके साथ ही पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक चक्रवातीय क्षेत्र बना हुआ है। इसका प्रसार पूर्वी उत्तर प्रदेश से लेकर बिहार और Jharkhand के उत्तरी हिस्सों तक है। वहीं एक कम दबाव का चक्रवातीय क्षेत्र दक्षिणी बांग्लादेश और पश्चिम बंगाल की तरफ बढ़कर अपना प्रभाव दिखा रहा है। इसका असर भी राज्य में अड़तालीस घंटों में दिख सकता है। इसके कारण गुरुवार को रांची, रामगढ़, हजारीबाग, खूंटी, बोकारो, देवघर, पलामू, गढ़वा, कोडरमा, चतरा, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां जिलों के विभिन्न स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। इसके साथ ही मेघ गर्जन के साथ वज्रपात की भी संभावना है। Jharkhand सरकार के दो लाख पच्चीस हजार कर्मियों के लिए हेमंत सरकार का तोहफा, जल्द मिलेगा महंगाई भत्ता। Jharkhand सरकार के दो लाख पच्चीस हजार कर्मियों को जल्द ही महंगाई भत्ता का तोहफा मिलेगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अधिकारियों से इस मुद्दे पर प्रस्ताव बनाने का निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री सचिवालय के सूत्रों ने बताया कि कोरोना के कारण जनवरी दो हज़ार बीस में महंगाई भत्ते में वृद्धि नहीं की गई थी। केंद्र सरकार ने भी कुछ दिन पहले महंगाई भत्ते पर लगी रोक को हटाकर सत्रह फीसदी से बढ़ाकर अट्ठाईस फीसदी करने का फैसला किया है। इसके बाद राज्य के कर्मचारी भी महंगाई भत्ता देने की मांग करने लगे। हालांकि राज्य की वित्तीय स्थिति देखते हुए इस पर फैसला लेने का निर्देश दिया गया है। ज्ञात हो कि सरकारी कर्मियों की हर साल जनवरी और जुलाई में महंगाई भत्ते में वृद्धि होती है। Jharkhand के बोकारो में कोरोना की तीसरी लहर को लेकर डी एम ने किया सी एच सी का दौरा, जल्द लग सकता है ऑक्सीजन प्लांट। देश भर में कोरोना की दूसरी लहर पर लगाम लगती दिख रही है। Jharkhand में भी कोरोना के मामले में लगातार गिरावट हो रही है। हालांकि एक्सपर्ट्स के अनुसार देश में आने वाले समय में कोरोना की तीसरी लहर आ सकती है। ऐसे में राज्य के बोकारो जिले में चंदन क्यारी पंचायत में कोरोना की तीसरी लहर को देखकर सी एच सी में ऑक्सीजन प्लांट बनाने की तैयारी शुरू कर दी है। Jharkhand में कोरोना संक्रमण के पिछले चौबीस घंटे में मिले छियालीस पॉजिटिव मरीज, सर्वाधिक रांची से। राज्य में अब तीन सौ पंद्रह कोरोना पॉजिटिव मरीज बचे हैं। पिछले चौबीस घंटे में Jharkhand के विभिन्न हिस्सों में छियालीस नए पॉजिटिव मरीज की पहचान की गई, जिनमें से सर्वाधिक रांची से दस मरीज मिले हैं। अब राज्य में तीन सौ पंद्रह एक्टिव केस बचे हैं। अब तक Jharkhand में तीन लाख छियालीस हजार सात सौ अठहत्तर पॉजिटिव मरीजों की पहचान हो चुकी है। इनमें से तीन लाख इकतालीस हजार तीन सौ छत्तीस लोग कोरोना को मात दे चुके हैं। चौबीस घंटे के भीतर कहां से कितने मरीज मिले, आइए जानते हैं। बोकारो से नौ, देवघर से तीन, धनबाद से पाँच, पूर्वी सिंहभूम से चार, गोड्डा से दो, गुमला से दो, हजारीबाग से दो, खूंटी से दो, कोडरमा से एक, रांची से दस, साहिबगंज से एक, सिमडेगा से दो और पश्चिमी सिंहभूम से तीन संक्रमितों की पहचान की गई है।
बोकारो में सड़क हादसे में दो की मौत, अनियंत्रित ट्रक ने स्कूटी और साइकिल सवार को कुचला। घटनास्थल से आधा किलोमीटर दूर गाड़ी खड़ी कर ड्राइवर हुआ फरार, तीन घंटे रहा सड़क जाम। सिटी थाना क्षेत्र के बारी कोऑपरेटिव मोड़ पर गुरुवार की सुबह अनियंत्रित ट्रक की चपेट में आने से दो व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई। इनमें से एक स्कूटी पर सवार था और दूसरा साइकिल पर। घटना की जानकारी मिलते ही मृतक के परिजनों ने मुआवजा और दोषी पर कार्रवाई की मांग को लेकर सड़क जाम कर दिया। घटनास्थल पर पहुंचे पुलिस अधिकारी और विधायक ब्रिंजी नारायण के समझाने और मुआवजा दिलवाने के आश्वासन के करीब तीन घंटे बाद लोगों ने रोड जाम खत्म किया। इधर हादसे के बाद घटनास्थल से करीब आधा किलोमीटर दूर ट्रक को छोड़कर ड्राइवर फरार हो गया। मृतकों की पहचान बारी कोऑपरेटिव निवासी अरुण ओझा और चित्रगुप्त कॉलोनी धनंजय कुमार के रूप में की गई। अरुण ओझा स्कूटी से जा रहे थे और धनंजय साइकिल से कुछ काम के लिए घर से निकले थे। इसी दौरान बारी कोऑपरेटिव मोड़ पर ट्रक की चपेट में आने से दोनों की मौके पर ही मौत हो गई। जमशेदपुर के जुबली पार्क मामले में बोले विधायक, आज बिना आधार कार्ड के एंट्री पर रोक, कल पार्क में प्रवेश के लिए वसूले जाएंगे पैसे। जमशेदपुर पूर्व के विधायक और पूर्व मंत्री सरयू राय ने कहा कि जुबली पार्क में प्रवेश के लिए आधार कार्ड का नियम लागू करना गलत है। यह फरमान किसका है, यह टाटा स्टील और जुस्को को बताना चाहिए, वरना अपने से कोई नियम लागू कर दे कि आधार कार्ड रखने वालों को ही पार्क में एंट्री मिलेगी, यह पूरी तरह अनुचित है। उन्होंने कहा, ऐसी स्थिति रही तो आज कंपनी प्रबंधन ने आधार कार्ड के बिना एंट्री पर रोक लगाई है, कल कंपनी जो है पार्क में प्रवेश करने वाले लोगों से पैसा वसूलेगी, यह सब नहीं चलेगा। यहाँ कंपनी लीज शर्त का उल्लंघन कर रही है। देश भर में कोरोना संक्रमण के पिछले चौबीस घंटे में इकतालीस हजार छह सौ तिरासी केस सामने आए, जबकि अड़तीस हजार सात सौ तिरानवे लोग ठीक हुए। वहीं पाँच सौ दस लोगों की मौत भी हुई। देश में कोरोना के मामले एक बार फिर बढ़ने लगे हैं। बुधवार को यहां इकतालीस हजार छह सौ तिरासी लोगों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई। इस दौरान अड़तीस हजार सात सौ तिरानवे लोगों ने महामारी को मात भी दी और पाँच सौ दस लोगों की संक्रमण की वजह से मौत भी हुई। इस तरह एक्टिव केस यानी इलाज करा रहे लोगों की संख्या में तेईस सौ चौहत्तर की बढ़ोतरी रिकॉर्ड की गई। राशिफल में आज मैं सिंह राशि की बात करूंगा। इनका पॉजिटिव है, खर्चों की अधिकता रहेगी, परंतु साथ ही आय की स्थिति बेहतर होने से तनाव नहीं रहेगा। पारिवारिक सुख सुविधाओं संबंधी शॉपिंग में भी खुशनुमा समय व्यतीत होगा। युवा वर्ग अपने करियर को लेकर फोकस रहेंगे। इनका नेगेटिव है, कभी कभी आप में अहम की भावना उत्पन्न होने से बनते काम बिगड़ भी जाते हैं। कुछ समय आत्म अवलोकन में जरूर लगाएं तथा अपनी कमियों को दूर करने का प्रयास करें। घर के सदस्यों के साथ भी कुछ समय जरूर व्यतीत करें। आपका व्यवसाय जो है कुछ ठीक ठाक नहीं है। आप व्यवसायिक स्थल या रखरखाव में बदलाव लाएं। वास्तु के नियम का भी पालन करने से सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। ऑफिस में फाइलें और दस्तावेज संभालने में लापरवाही करना नुकसानदायक साबित हो सकता है। आपका प्रेम संबंध की बात करें तो पति पत्नी के बीच खट्टी मीठी नोकझोंक रहेगी। आपसी संबंधों में और अधिक मधुरता आएगी। स्वास्थ्य की बात करें तो गर्मी और उमस की वजह से सिर दर्द और थकान हावी हो सकता है। इस तरह के वातावरण से अपना बचाव रखें। आपका भाग्यशाली रंग है लाल और भाग्यशाली अंक है पाँच।
मानसून की बेरुखी ने चिंता बढ़ाई है। देश के इकतालीस प्रतिशत इलाके में सामान्य से कम बारिश, इससे बढ़ सकती है महंगाई। मानसून की कमजोर बारिश से भारत में रफ्तार पकड़ रहे आर्थिक सुधारों की गति धीमी पड़ने की आशंका है। वर्षा आधारित कृषि पर निर्भर आधे से ज्यादा आबादी वाले देश में खाद्य पदार्थों की कीमतें और बढ़ने की चिंता सताने लगी है। भारत में खुदरा महंगाई पहले ही आर बी आई के छह प्रतिशत की ऊपर सीमा के पार चल रही है। असमय बारिश और कमजोर बुआई के चलते उत्पादन पर असर पड़ सकता है। इससे महंगाई बढ़ने का जोखिम है। आर बी आई अगले महीने ब्याज दरों की समीक्षा करने वाला है।
झारखंड आंदोलनकारी मोर्चा का प्रतिनिधिमंडल चिन्हितीकरण आयोग के अध्यक्ष से मुलाकात की। झारखंड आंदोलनकारी मोर्चा का एक प्रतिनिधिमंडल गुरुवार को झारखंड आंदोलनकारी चिन्हितकरण आयोग के अध्यक्ष दुर्गा उरांव से मुलाकात कर चिन्हितकारी में तेजी लाने को लेकर स्मरण पत्र सौंपा। प्रतिनिधिमंडल ने सुझाव दिया कि झारखंड आंदोलन के शहीदों की सूची आयोग द्वारा अभी तक तैयार नहीं की गई है। आंदोलनकारियों के लगभग बीस हजार आवेदन लंबित है। आवेदन आयोग द्वारा जांचोपरांत अंतिम निर्णय के लिए लंबित है। आयोग द्वारा सी I D विभाग से आंदोलनकारियों के संबंध में मांगी गई रिपोर्ट अभी तक उपलब्ध नहीं कराई गई है। झारखंड विस्थापित और प्रभावित आयोग का गठन करे सरकार, बंधु तिर्की ने कहा। विधायक बंधु तिर्की ने मुख्यमंत्री और कांग्रेस अध्यक्ष सह मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव को पत्र लिखकर झारखंड राज्य विस्थापित और प्रभावित आयोग का गठन करने की मांग की है। उन्होंने अपने पत्र में कहा कि झारखंड राज्य विस्थापित और प्रभावित आयोग का गठन कर राज्य भर के विभिन्न योजनाओं से विस्थापित हुए लोगों के मानवाधिकार और संवैधानिक अधिकार की रक्षा किया जाना चाहिए। विकास जनित विस्थापन की समस्या से पूरा राज्य जूझ रहा है। विकास के नाम पर उजाड़े गए लोगों को बेहतर पुनर्वास के साथ नौकरी और आजीविका के गंभीर संकट से जूझना पड़ रहा है। विकास की प्रचलित अवधारणा में विकास आदिवासियों मूलवासियों के लिए महाविनाशकारी साबित हुई है।
दोस्तों, चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहे। इसके साथ ही आज के खबरों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।